ये है इंदू ब्रोडकास्टिंग प्राइविट लिमिटेड और आप देख रहे हैं इंडियन निउस हर पल हर शन हर सच गरियाबन से जहां गरियाबन के रिहाईशी इलाके में तेंदू की आमद के बाद वन विभाग अलर्ट हो गया है शाम होते ही मौके पर वन अमला तैनात कर दिये गए हैं वहीं वन विभाग ने मुनादी कर लोगों को घरों में रहने और छोटे बच्चों को बाहर न निकलने की समझाईश दी है आपको बता दें कि बीती रात गर्याबंद के रिहाईशी इलाके में तेंदूआ नजर आया था घर के बाउंडरी वाल में तेंदूए की चहल कदमी सीसी टीवी कैमरे में कैद होई थी जिसके बाद अब वन विभाग भी अलर्ट हो गया है वन अमला इलाके में लगातार निगरानी कर रहा है वहीं तेंदूए की चहल कदमी पर नजर रखने ट्रैक कैमरा भी लगाए गए है कल रात सीसी टीवी में कैप्चर हुआ है तेंदूआ का प्रजन्स वह आप देखेंगे तो गरियावंद में जो टाउन है टाउन के बगल में ही है बिलकुल गना अच्चा जंगल है इसलिए ऐसा जो वन्य परानी बीच बीच में कभी कबार आना जाना वो रहता है अभी जब से ये पता चला है वो समय से हम लोग है वन्य विबा का अमला है वो आज कल परसूम मतलब हम लोग वो लगातार ये करेंगे कि कर भी रहें आज वो किये हैं कि जो मुनादी किये हैं और जो गर-गर हम जाकर उस इलाका में क्या करना क्या नहीं करना है करके, ताकि कोई भी है जानमाल की कत्रा ना हो, वो बता रहा है, और हम लोग जो वहां उस एरिया में जितने भी CCTVs है, सो उससे उसके त्रूबी मानिटर करेंगे, उसका अत्रिक्त yes, us हम लोग सी सी टीवी लगा रखेंlow हैं, उससे उसका moment पता चलेगा वहां movement रहता है तो उसमें capture होगा नहीं है तो कभी क्या रहता है कि वह है जंगल बिल्कुल पास में है वह इसका नेचर हमेशा यह रहता है कि वह यहां मतलब बड़क के आ गया है फिर वह वापस अपने आप चले जाता है उसको हम एक मोका देना है वह जो कैमरा में मानिटर करने से और अपना जो गस्ती से स्टाफ का और जो चोकीदार उससे वह पता चल जाएगा तो इसलिए बहार चला गया जंगल चला गया तो किसी कोई इस् झाल